के फ्लैट का मेंटेनेंस है 7500 रुपये, तो आपको देनी होगी 18% की जीएसटी। जी हाँ दोस्तों, आप देख रहे हैं HJ news और मैं हूं आपके साथ सुरभि। दोस्तों आपको बता दें कि किसी भी हाउसिंग सोसाइटी या कॉलोनी में रहने वालों का मेंटेनेंस का चार्ज अगर 7500 रुपये आता है तो उन्हें 18% का जीएसटी देना होगा। इसके बारे में वित्त मंत्रालय ने स्पष्टीकरण दे दिया है। हालांकि पहले सिर्फ 5000 रुपये पर जीएसटी देने की बात हो रही थी और होती थी। तो आपको बता दें कि 25 जनवरी 2018 तक केवल 5000 रुपये अगर आप देते थे मेंटेनेंस चार्ज तो आपको केवल इसी राशि पर जीएसटी देनी होती थी, लेकिन बाद में ये नियम बदल दिया गया है और आपको बता दें कि अब 9000 रुपये वालों को भी जीएसटी देना होगा। तो आगे क्या है पूरी खबर, चलिए जान लेते हैं। अगर एक ही सोसाइटी में किसी के दो फ्लैट्स हैं और वो 7500 रुपये दे रहा है मेंटेनेंस चार्ज, तो जीएसटी में उसे छूट मिल सकती है। लेकिन 20 लाख के टर्नओवर वाले आरडब्ल्यूए में और लोगों को जीएसटी ज़रूर देना होगा, जिसके अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं। RWA generator, water pump, furniture, capital goods, line pump, hardware पर आपको जो जीएसटी भुगतान करना है उस पर आप छूट ले सकते हैं, क्लेम कर सकते हैं। लेकिन इसमें पानी, पंप, स्टैम्प ड्यूटी, बिजली नहीं आती है। आपको 37 तरह के अलग अलग रिटर्न फाइल करने होंगे। जी आपको बता दें कि टैक्स एक्सपर्ट अतुल गर्ग ने बताया है कि आपको अलग अलग 37 तरह के रजिस्ट्रेशन करा के अपना इनकम टैक्स रिटर्न करना होगा। अगर आपने आरडब्ल्यूए में अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो उनको कराना ज़रूरी है। जीएसटी में अलग अलग 37 तरह के वार्षिक रिटर्न फाइल करने होंगे, जबकि पहले एक ही करना होता था। सोसाइटी और आरडब्ल्यूए के पदाधिकारियों के मुताबिक इससे फंड के इस्तेमाल पर असर पड़ेगा, क्योंकि फंड का इस्तेमाल सोसाइटी इमरजेंसी के दौरान किया जाता है। एक और जानकारी के अनुसार सोसाइटी का फंड तभी इस्तेमाल किया जाता है जब कोई बड़ा काम किया जाता है। टैक्स ज़्यादा लगने से उनको फंड का स्टेटस सही रखने में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो कैसी लगी ये जानकारी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। धन्यवाद।
अगर ये खबर आपको पसंद आई हो तो आप वीडियो को Like करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching HJ news.